हम EMRS exam के लिए स्पेशल क्लास चला रहे हैं जिसमें आप बोल सकते हो कि हम मॉक टेस्ट कंप्लीट कर रहे हैं। अभी हम Analytical Ability जो कि आपके 15 नंबर का वेटेज है और Numerical Ability जिसका आपका 10 नंबर का वेटेज है, वो हम उसको मॉक टेस्ट के थ्रू कर रहे हैं, वो भी चैप्टर वाइज कर रहे हैं। ओके, चैप्टर वाइज से आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। हम कह सकते हैं कि यदि आप चैप्टर वाइज कर रहे हो ना तो आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होते जाएंगे। और फिर इसके बाद हम मिक्स क्वेश्चन कर रहे होंगे। जैसे कि मैं बात करूं आपको टीचिंग एप्टीट्यूड है, उसकी कंप्लीट थ्योरी हमने कवर करवा दी है। अब हम जो है मॉक टेस्ट डिस्कस कर रहे हैं उसके भी और मिक्स क्वेश्चन के कर रहे हैं, ठीक है, 40-40 क्वेश्चन के, तो आप वो भी देख सकते हो। हमने पहले थ्योरी कवर करवा रखी है, आप वो भी देख सकते हो, आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। ओके, तो अभी हम Analytical Ability देख रहे हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बता दिया, क्लासिफिकेशन हमने कर लिया, एनालॉजी कर लिया है हमने REASONING में। ओके, और अभी हम जो है मैथ्स में नंबर सिस्टम कर रहे हैं और हमने जो है आपका सिंप्लीफिकेशन मैथ्स में कंप्लीट कर लिया है। ओके, तो अब हम देखते हैं क्या नंबर सिस्टम। नंबर सिस्टम के हमने दो टॉपिक जो है, दो टाइप के क्वेश्चन सॉल्व कर लिए हैं। अब हम जो है नेक्स्ट टाइप के क्वेश्चन देख रहे हैं। अभी हम REASONING करेंगे जो आपके 15 नंबर की आनी है, Analytical Ability. ओके, तो आपके क्वेश्चन जो है ना इजी इजी हैं, मॉडरेट और हार्ड, तीनों टाइप के रखे गए हैं जिस टाइप के आपके एग्जाम में आते हैं, तो आपको देखना है ओके कि कैसे सॉल्व करते हैं हमने। अब देखते हैं, देखिए यदि किसी सांकेतिक भाषा, अब अभी का चैप्टर हमारा कौन सा है आपको पता है, अभी का चैप्टर है हमारा कूट, कूट वर्ड में जो होता है ना, कूट रूप में रहते हैं जो वर्ड, उस टाइप के <coughs> हम देख रहे हैं, ठीक है। आपको <coughs> सॉरी नंबर्स के फॉर्म में मिलेंगे, या तो नंबर्स के फॉर्म में मिल रहे होंगे या फिर आपको <coughs> अल्फ़ाबेट के फॉर्म में मिल रहे होंगे। ओके, तो हम देखते हैं। अब फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, यदि किसी सांकेतिक भाषा में LIRG को हम गर्ल लिखते हैं, लिखा जाता है, तो उसी भाषा में हम BAML को कैसे लिखा, कैसे लिखा जाएगा। तो सबसे पहली बात है, आप देख रहे होगे लिरिक पढ़ के ही हमें पता चल रहा है कि ये सारे वर्ड ना इसमें हैं, तो सारे इन्हीं वर्ड से गर्ल बनाया गया है। तो हम क्या बोल सकते हैं कि सबसे पहले लास्ट का वर्ड आपने फर्स्ट में लिख दिया, उसके बाद आपने, अब देखिए आपकी अप्रोच क्या होनी चाहिए एग्जाम में। एग्जाम में आपकी अप्रोच <coughs> सॉरी एग्जाम में आपकी अप्रोच होनी चाहिए कि आप सीधे ऑप्शन से एलिमिनेट करते चलो, ठीक है। जी पहले आएगा आपका, लास्ट का वर्ड पहले आ रहा है, लास्ट का वर्ड पहले आएगा, सिर्फ और सिर्फ दो में आ रहा है, मतलब ये एलिमिनेट हो गया आपके। ओके, अब क्या कर रहे हैं हम, इसके बाद आपका जो I R है ना वो सीधा I R सीधे आ गया, मतलब जो आपका कहना चाहिए यदि हम यहाँ से काउंट कर रहे हैं वन टू थ्री, तो थ्री टू का थ्री टू लिख दिए हमने यहाँ पे, तो वैसे यहाँ पे थ्री टू का थ्री टू लिख देंगे, मतलब ए एम लिख देंगे हम, ए एम यहाँ पे है, यहाँ पे नहीं है, मतलब ये भी राइट, राइट आंसर आपका ये होगा। तो सीधे आप लैम्प लिख सकते हो, बी आपको बताने की जरूरत भी नहीं पड़ी। तो आपको भी एग्जाम में इसी तरीके से करना है और मैं भी आपको इसी तरीके से समझा रहा हूँ, और आपने बहुत चीज़ें सीखी होगी ये सात जो मॉक टेस्ट हमने डिस्कस कर चुके हैं ना वहाँ पे। अब नेक्स्ट देखते हैं, देखिए R I G H M G को आप प्लीज़ लिखते हो और स्लीप को, स्लीप का कूट क्या होगा आपको ये बताना है। ओके, तो देखते हैं हम तीन तीन छः, तीन तीन छः वर्ड हैं, मतलब सेम बन रहा होगा कुछ ना कुछ यहाँ पे। तो देखते हैं, देखिए आर से पी बनाते हैं, यदि हम आर से पी जाते हैं तो आप क्या देख रहे हो यहाँ पे, ओके यहाँ पे आप देख रहे होगे कि अठारह होता है, ये सोलह होता है, मतलब माइनस टू, आई से एल आपका कितना <coughs> नौ से बारह जा रहा है, मतलब धन तीन जा रहा है, ऋण दो धन तीन, अब जरूर से धन चार हो रहा है, हो रहा होगा या फिर ऋण दो ही हो रहा होगा, सात और ये पाँच है आपका, तो सात में से पाँच गया, ऋण दो, मतलब बन गई हमारी, ठीक है, सीरीज। अब आठ और ये कितना है ए, जो कि सीरीज में हमारा नहीं बन रहा है, आठ में से देखिए आठ और एक सात का डिफरेंस आ गया, तो हम कह सकते हैं कि ये सीरीज हमारी नहीं बन रही है। ओके, तो अब हम स्लीप में देखते हैं। अब सबसे पहली बात आप देख रहे हो ना कि यदि हम स्लीप को देखें तो स्लीप भी आपको यहाँ मिल रहा है, एस मिल गया आपको, एस मिल गया, एल मिल गया, ठीक है, डबल ई भी मिल गया और पी भी मिल गया। मतलब आप बोल सकते हो कि एस को हम क्या लिख सकते हैं, ये छः ही हैं, तो एस को क्या हम एम लिख सकते हैं, तो देखते हैं हम एम, बिल्कुल, तो ये आपका राइट आंसर होगा। तो इस प्रकार से देखना है आपको। अब हम पूरा भी मिला लेते हैं, एल, एल को क्या लिख सकते हैं हम, एल को लिख सकते हो आप आई, बिल्कुल आई लिखा हुआ है। अब ई को क्या लिख सकते हो, डबल ई को आप ई और ई दोनों जी लिखे हैं दोनों में, तो जी लिख दिया हमने, तो बिल्कुल सही हो गया आपका। तो इस प्रकार से आपको सोचना है ये वाले क्वेश्चन में, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, यदि किसी कोड को हम कट को एस टी बी और बी I T को डी एस एच ए लिखा जाता है तो डी आर ओ पी एस को क्या लिखा जाएगा, आपको ये बताना है। ओके, तो देखते हैं हम, सबसे पहले आपको ये देखना है कि क्या कोई आप कॉम्बिनेशन बना पा रहे हो यहाँ पे, ठीक है। तो देखते हैं क्या कोई कॉम्बिनेशन बन रहा है हमारा। तो कट, ओके, कट में आप देख रहे हो कि यदि हम माइनस वन करें तो बी आ रहा है आपका, ठीक है। कट को आप ऐसे लिख दो, सी यू टी कट लिखा है, तो हम इसको एस टी भी लिख देते हैं। अब आपका कैसा हो रहा है, यहाँ माइनस वन हो रहा है, ठीक है, और यहाँ आपका माइनस वन हो रहा है, ठीक है, और ये क्या हो रहा है माइनस वन, मतलब आप बोल सकते हो कि minus one minus one minus one हुआ, वो भी कैसे, इसका यहाँ, इसका यहाँ और बीच वाले का बीच में। अब यहाँ पे देखते हैं बी का माइनस ए, ठीक है, ई का माइनस वन डी हो जाएगा, क्योंकि ये पाँच होता है, ये चार होता है आपका। हाँ, नंबरिंग कर दोगे तो बहुत जल्दी कर सकते हो आप। इसे कितना लिखते हैं हम, बीस, ये चार हो गया आपका, ये आपका उन्नीस हो गया, ये आठ हो गया और ये एक हो गया। देखिए दो में से एक <coughs> सॉरी ये चार होता है आपका, है ना, पाँच में से एक जा रहे हैं चार, बीस में से एक जा रहे हैं उन्नीस, मतलब ये इस टाइप से बन रहा है पैटर्न, इसका इस तरफ, इसका ऐसा, इसका ऐसा। ओके, तो हम बोल सकते हैं कि इसका ऐसा बनेगा माइनस वन, इसका ऐसा माइनस वन, इसका ऐसा, इसका यहाँ और बीच वाले का बीच में माइनस वन, ठीक है। तो डी का माइनस वन यहाँ पे आएगा, डी का माइनस वन मतलब डी से एक कम कर रहे हो, चार में से एक कम करोगे सी आएगा, सी आपको चारों में दिख रहे हैं, तो हम आपको फर्स्ट में देखना है, फर्स्ट में आप एक, फर्स्ट में भी तीनों, लेकिन एक एलिमिनेट कर सकते हो, तो एस से एक कम, उन्नीस से एक कम कितना आएगा आपका, उन्नीस से एक कम अठारह आ रहा होगा, तो आर आपका राइट आंसर होगा, ये एलिमिनेट हो गया। अब आर और सी लास्ट में दोनों के है, ठीक है। अब हम देखते हैं, तो हम उस वाले को नहीं देखेंगे जो है पहले से, आर ओ ओ है दोनों में, एन एन सिर्फ दो में है, ठीक है, तो एक एलिमिनेट हो जाएगा। देख लेते हैं एन आ रहा है क्या नहीं, तो देखिए एन यहाँ तो ओ आएगा आपका, इतना तो पता है, ओ के बाद पी आता है आपका, ठीक है। अब ओ बीच वाला देखना है हमें, तो आपका चौदह और ये पंद्रह है, तो पंद्रह में से एक जाएंगे चौदह, तो एन आ रहा, एन आ रहा होगा, तो ये एलिमिनेट हो गया। अब दो में से कोई आ रहा होगा। अब क्यू देखते हैं यहाँ पे, आर में से एक कम आएगा आपका, यहाँ पे आर में से एक कम क्यू होता है, देखिए अठारह और ये सत्रह होता है आपका, तो राइट आंसर आपका ये हो रहा होगा। तो I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं हम, एक विशिष्ट कूद भाषा में हम क्राई को एम आर वाई सी लिखा जाता है, तो उस कूट भाषा में जी ई टी को किस प्रकार लिखा जाएगा, आपको ये बताना है। ओके, तो क्राई हम देखिए एम सी आर वाई को कैसे लिख सकते हैं, सी को आपने लास्ट में कर दिया, यहाँ पे यदि हम क्राई लिखते हैं, सी आर वाई क्राई लिखते हैं, तो आर वाई सी ऐसा हो रहा है, तो सी यहाँ लास्ट में आ गया, वाई यहाँ आया और आर यहाँ आया, मतलब इस टाइप से बन रहा है, और एम ऑटोमेटिक लगा हुआ है। वैसे ही आप देख रहे होगे आंसर में भी एम लगा है। तो गेट को कैसे लिख सकते हो आप, जी ई टी गेट, ठीक है। तो एम तो आ रहा है सब में, तो एम को नहीं लिखेंगे हम, हम देख रहे हैं कि वाई आपका जो सी है वो इस तरफ आया, मतलब जी यहाँ आ रहा होगा, जी किस किस में आ रहा है, जी दो में आ रहा है, मतलब ये एलिमिनेट हो गए आपके। अब आप देख रहे होगे कि आर जो है वाई बीच में आया, मतलब ये जो है आपका इस, इसमें आ रहा है टी और ये ई, ई टी जी आ रहा है, ई टी जी, बिल्कुल ये राइट आंसर होगा आपका, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको करना है। ओके, अब हम नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट है आपका डिस्टेंस को ई के भी X F T J M लिखा जाए तो उसी कूट भाषा में आप प्रेजेंट को किस प्रकार लिखोगे, ठीक है, किस प्रकार लिखा जाएगा आपको ये बताना है। तो देखते हैं, देखिए यदि हम देखें नंबरिंग कर देते हैं या फिर और प्रेजेंट आपका यहाँ पे नहीं, प्रेजेंट पी भी मिल जाता ना, हम देख लेते कि ऐसा कुछ बन रहा होगा कि पी का ये होगा, आर का ये होगा, ठीक है, तो ऐसा तो बना नहीं हमारा, तो हम देख लेते हैं यहीं कोई पैटर्न बन रहा होगा, चार और ये पाँच होता है, ये आपका नौ होता है और ये आपका ग्यारह होता है, यहाँ पे आपका उन्नीस होता है और ये आपका बाईस होता है। तो आप देख रहे होगे कुछ पैटर्न बन रहा है, धन एक, ओके, इन दोनों में धन एक बना, फिर नौ और दो ग्यारह, फिर धन दो बन रहा है आपका, उन्नीस धन बाईस, फिर धन तीन बन रहा है, मतलब जरूर से ये धन चार बन रहा होगा टी और एक्स बिल्कुल बीस धन चार चौबीस होता है, तो हमें आगे की देखने की जरूरत नहीं है, ये plus one plus two plus three plus four plus five ऐसा होता होगा, तो हम चार तक ही देख लेते हैं ना। अब देखते हैं पी प्लस वन होगा आपका, पी प्लस वन मतलब सोलह प्लस वन सत्रह होता है, क्यू और किसी को देखने की जरूरत ही नहीं है आपको। ओके, आर प्लस वन होगा अठारह, उन्नीस आता है, सॉरी इसमें दो जोड़ना पड़ेगा क्योंकि plus one plus two plus three हो रहा है, इसमें दो जोड़ेंगे तो बीस आएगा, बिल्कुल टी है। पाँच में तीन जोड़ना पड़ेगा तो आठ आ रहा है, बिल्कुल, तो राइट आंसर आपका ये होगा। तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। ओके, अब ब्यूटीफुल को आप C D O G H J K M N लिखा जाता है, तो आपको बताना है कि लीफ को आप क्या लिखोगे। ओके, तो आप बताओ यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो लीफ को, तो आप देख रहे होगे ना यहाँ पे भी वही वाली बात है कि एल आपका एल है, ई है, ए है और एफ भी है, ठीक है। तो इनका देख लेते हैं हम, एल को हम क्या लिख सकते हैं, लास्ट में है एन लिख सकते हैं, तो एन आ गया आपका, एल का एन आ गया, सिर्फ फर्स्ट में दिख रहा है हम तो यही राइट हो जाएगा। लेकिन और भी देखना है हमें क्योंकि इस टाइप के क्वेश्चंस आपको पता नहीं कि कंफर्म राइट ही होने वाले हैं। ओके, तो हम देख लेते हैं पूरा सॉल्व करके। तो ई, ओके, ई को क्या लिख सकते हैं, ई को हम डी लिख सकते हैं, डी आ गया है बिल्कुल। ए को हम क्या लिख सकते हैं, ए को हम ओ लिख सकते हैं बिल्कुल। और अब देखने की जरूरत नहीं है आपको, ठीक है, तीन शामिल हो गए मतलब सभी राइट होंगे। एफ को आप क्या लिख रहे हो, के लिख रहे हो, पूरा राइट है। ओके, तो इस तरीके से आपको देखना होता है। अब जर्मनी को देखते हैं, जी को सेवन फाइव, ठीक है। देखिए आप कितना जरूरी है आपको याद करना, इसलिए मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि आपको याद होने चाहिए नंबर, कि इसको सात बोलते हैं, इसे पाँच बोलते हैं, इसे अठारह, इसे तेरह, इसे एक, इसे चौदह, इसे पच्चीस। ओके, तो देखिए पच्चीस, चौदह, एक, तेरह, अठारह, पाँच, सात। वैसे इसे क्या बोलोगे आप, तो इसकी भी नंबरिंग होगी, इसे छः, इसे अठारह, इसे एक। तो आप सिर्फ कॉम्बिनेशन देख सकते हो। देखिए ये राइट हो गया आपका, बाद में आपको देखने की जरूरत ही नहीं है। तो इस तरीके से देखना, इन्हें भी और देख लें, चौदह, ये तीन और ये पाँच। ओके, सारे मिल रहे हैं हमें।
नेक्स्ट देखते हैं, ड्रीम को कूट भाषा अठहत्तर जीरो दो छः लिखा जाए तो चाइल्ड को आप क्या लिखोगे? ठीक है, चाइल्ड को भी ये लिखा जाता तो लीडर को क्या लिखोगे आपको देखना है ये। तो देखते हैं, डी का आपका चार होता है, धन तीन हो रहा है, अठारह नहीं, ऐसा कोई कॉम्बिनेशन बन नहीं रहा है। तो आप सीधे क्या बोल सकते हो, देखिए यहाँ पे भी आपको वही दिख रहा है, एल एल भी मिल गया, ई भी मिल गया आपको, ए भी मिल गया, डी भी मिल गया, ई भी मिल गया और आर भी मिल गया, मतलब सारी चीजें मिल गई। तो डी को हम कैसे लिख रहे हैं, सेवन लिख रहे हैं। तो आपका ना फर्स्ट से थर्ड नंबर यदि हम यहाँ से देखें तो थर्ड नंबर आपका कौन सा होगा, सेवन आ रहा होगा, थर्ड नंबर सेवन आ रहा होगा। दो में है तो ये दो एलिमिनेट हो गए आपके। अब हमें दो में ही देखना है तो हम देख लेते हैं फर्स्ट टेन, एक सौ दो, एक सौ दो तक मिल रहा है, जीरो आठ, ठीक है। तो लास्ट का सिर्फ हमें लास्ट के नंबर देखने हैं। तो आप आर को क्या लिख सकते हो, आर को लिख सकते हो आप एट लिख सकते हो। तो एट कहाँ दिख रहा है, आर का एट सिर्फ और सिर्फ यहाँ दिख रहा है, तो राइट आंसर ये होगा, ठीक है। इन्हें तो पहले ही एलिमिनेट कर लिया था हमने। तो इस प्रकार से आपको देखना होता है। नेक्स्ट देखते हैं हम जेड, जेड को कैसे रिप्रेजेंट करते हो आप, जेड को बावन लिख रहे हैं, एक्ट को हम अड़तालीस रखते हैं, बी ए टी को हम क्या लिखेंगे। तो देखिए जेड को आप क्या लिख सकते हो, ट्वेंटी सिक्स लिखते हैं, इसकी नंबरिंग ट्वेंटी सिक्स है। ट्वेंटी सिक्स का यदि हम क्या करें, वर्ग गुणा कर देते हैं दो से, तो कितना आ रहा है, छः दूनी बारह, दो दूनी चार और एक पाँच, बावन आ गया, बिल्कुल राइट है। इसे चेक कर लेते हैं, ये एक है, ये तीन है आपका और ये बीस है, तो बीस तीन तेईस और एक चौबीस, चौबीस दूनी अड़तालीस होता है। मतलब हमें पता चल गया लिंक कैसी बैठ रही है, कैसी अप्रोच लगाना एग्जाम इसमें क्वेश्चन में। तो ये आपको दो, ये एक और ये बीस, बीस और तीन तेईस हो गया, तेईस का तेईस का गुणा करेंगे तो तीन दूनी छः और दो दूनी चार, मतलब फोर्टी सिक्स आपका राइट आंसर होगा। ओके, तो हर टाइप के क्वेश्चन देख रहे हैं हम, तो देखते हैं हम नेक्स्ट। यदि रांची को दिल्ली कहा जाता है, दिल्ली को मुंबई कहा जाता है, मुंबई को देहरादून कहा जाता है और देहरादून को नागपुर कहा जाता है, तो हमें बताना है कि नागपुर को मेरठ कहा जाता है, तो गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ है? ठीक है, तो आपको पता है गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पे, मुंबई में है, लेकिन हमें बताना कि मुंबई को क्या कह रहे हैं, मुंबई को देहरादून कह रहे हैं ना, तो देहरादून आपका राइट आंसर होगा। ओके, तो इस टाइप के क्वेश्चंस को आपको ऐसे करना होता है, आपको पता भी होना चाहिए कि गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ पे है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट है क्या है आपका, किसी कोड भाषा में हम वन टू फाइव को गो टू स्कूल लिखते हैं, वन फोर सिक्स को स्टडी इन स्कूल, वन थ्री फाइव को रन टू स्कूल। ठीक है, तो आप देख रहे होंगे स्कूल आपका सब में आ रहा है, स्कूल आपका सब में आ रहा है, तो हम क्या कह सकते हैं कि एक स्कूल को रिप्रेजेंट कर रहा है आपका। ओके, लेकिन हमें क्या बताना है, रन के लिए कौन सा आ, अंक प्रयोग किया जाएगा। ठीक है, तो रन के लिए हम देखते हैं आ, यहाँ पे तीन और पाँच में से कोई होगा तो तीन ही सिर्फ दिख रहा है। अब देखिए आप, आपको देखने की जरूरत ही नहीं, एक तो आपने बता दिया स्कूल होगा, तो तीन और पाँच ही दिख रहा है, तो तीन और पाँच क्या हो सकता है, इस तीन और पाँच रन हो सकता है, इसमें से तीन टू होगा या पाँच आ, हम बता सकते हैं, या तो तीन रन हो सकता है या पाँच रन हो सकता है, ठीक है, इनमें से कोई टू होगा। तो आप देखिए तीन ही आया, पाँच तो आया नहीं, तो सीधे आप तीन लगा देते, जल्दी करना होगा तो। अब आपको बताना है एग्जैक्टली, तो मैं बताऊं आपको कैसे कर सकते हो यहाँ से। तो देखिए यहाँ पे हम देखेंगे टू को रन और टू कहीं पे दिख रहा है नहीं, टू बस दिख रहा है हमें यहाँ पे। तो देखते हैं हम क्या कॉमन दिख रहा है इनमें, पाँच कॉमन दिख रहा है, दोनों में पाँच कॉमन दिख रहा है, तो मतलब हम बोल सकते हैं कि टू आपका क्या है, फाइव है, और आपका वन जो है वो कितना क्या है, स्कूल है। ओके, तो हम बोल सकते हैं कि सिर्फ तीन ही बच रहा है रन के लिए, तो इस तरीके से आपको करना होता है। ओके, अब देखते हैं यदि किसी कूट भाषा को डी I S C को आप एट सेवन फोर नाइन लिखते हो तो ए सी एच ई को थ्री नाइन फाइव जीरो, तो एच ई ए डी को आप क्या लिखोगे। तो आप देख रहे हो एच भी है इसमें, ई भी है, ए भी है और डी भी है, तो मुझे बताने की ज़रूरत ही नहीं है, आप खुद कर सकते हो इसे, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, किसी कूट भाषा में कैलेंडर को आप C L A N A E D R, मतलब आपको कुछ कैलेंडर से ही मिलता जुलता दिख रहा है, तो सर्कुलर को आप क्या लिख सकते हो, आपको ये बताना है। ओके, तो देखते हैं, देखिए सी को हमने जहां का तहां रखा है, ए को हमने एल ए कर दिया, ठीक है, एल ए कर दिया, मतलब ये जो है वो हमने देखिए नंबरिंग करें one two three four five six seven eight, ठीक है। तो हमने क्या किया यहाँ पे, पहले वन लिखा, उसके बाद हमने तीन लिखा, उसके बाद दो लिखा, वन थ्री टू किया। तो यहाँ पे भी हम चेक कर लेते हैं इतना, तो सी I R मतलब वन थ्री टू क्या हो जाएगा, C R I, C R I कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है, यहाँ दिख रहा है, ये एलिमिनेट हो गया आपका। अब और भी आगे देखना है हमें, यू भी दो <coughs> कॉमन दिख रहे हैं हमें, <coughs> तो शायद ये एलिमिनेट हो जाएगा, लेकिन हमें चेक करना है, ठीक है। तो देखते हैं, अब देखते हैं हम ए को, इसके बाद आपने फाइव फोर लिखा है, तो यहाँ पे भी आपका पांचवें नंबर में ये है you see आएगा, तो you see आपको यहाँ दिख रहा है, you see यहाँ दिख रहा है, यहाँ नहीं है, तो ये भी एलिमिनेट हो गया। अब हम देखते हैं A L R L R A, तो देखते हैं वो कैसा बन रहा है यहाँ पे। तो डी ई आर को हम डी ई आर ऐसा लिख रहे हैं, मतलब लास्ट से देखें हम, यदि लास्ट से नंबरिंग करें वन टू थ्री, तो आप क्या लिख रहे हो, सॉरी इसे वन टू थ्री करें हम, वन टू थ्री शुरुआत से करते हैं, वन टू और थ्री, तो आप क्या लिख रहे हो, आर को वहीं रखा आपने, ठीक है, और आपने डी और ई को चेंज किया, आर को वहीं रखा, आर को वहीं रखेंगे, यहाँ पे आर वहीं नहीं है। ओके, तो आपका राइट आंसर क्या होगा, ये होगा। और एल ए को हमने क्या कर दिया, डी को बदल दिया, ई डी कर दिया, तो ए एल हो जाएगा, तो ए एल यहाँ पे सिर्फ ए एल हो रहा है, यहाँ नहीं हो रहा है, तो ये रॉन्ग हो गया आपका, ये राइट पहले ही बता दिया मैंने, है ना। तो इस तरीके से आपको करना होता है। ओके, यदि आसमान को काला कहा जाए, काले को जल कहा जाए, जल को हरा कहा जाए, हरे को बादल कहा जाए, बादल को नीला कहा जाए और नीले को जमीन कहा जाए, तो जमीन को लाल कहा जाए, तो मछलियां कहाँ रहेंगी? इतना सब देखना ही नहीं होता है, पता है आपको। आप सीधे देखो कि मछलियां कहाँ रहेंगी, तो हम देखते हैं मछलियां कहाँ रहती हैं, जल में। जल को क्या कह रहे हैं, हरा कह रहे हैं, तो राइट आंसर आपका हरा होगा। तो लास्ट से देख लिया करो, तो आपको पूरा क्वेश्चन पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपको पता है कि टाइम कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपके लिए एग्जाम में, ठीक है। बहुत ज़्यादा आपको टाइम मैनेज करके चलना है, नहीं करके चलोगे आपको मॉक टेस्ट तो लगाने ही लगाने हैं। ओके, तो नहीं करोगे तो बहुत प्रॉब्लम जाएगी। ओके, देखते हैं हम नेक्स्ट। यदि एक विशिष्ट कूट भाषा में C H A R A C T R को आप two four one six one two three seven six लिख रहे हो, चिल्ड्रन को ये लिख रहे हो, ये भी इजी है, ये आपके लिए कमेंट सेक्शन में बताना है। ओके, इसका आंसर आपको कमेंट में बताना है। नेक्स्ट देखते हैं, अब मैथ्स आ गई हमारी। ओके, तो ये क्वेश्चन जो है ना आपका पिछले से जुड़ा हुआ है, ये भी आपको होमवर्क में है, <coughs> ये भी आपको बताना है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं। अब ये जो है नए क्वेश्चन, नए टाइप के क्वेश्चन है आपके। तीन से विभाजित होने वाली तीन क्रमागत विषम प्राकृत संख्याओं का योग आपका बहत्तर है, इनमें से सबसे बड़ी संख्या आपको बतानी। तीन से विभाजित होने वाली तीन क्रमागत संख्याएं, ठीक है, तीन से विभाजित होने वाली तीन क्रमागत संख्याएं मतलब तीन एक्स, तीन एक्स धन तीन, तीन एक्स धन छह, यही होंगी। ओके, अब यही कैसे होंगी, मान के चलिए एक तीन एक्स को एक मानते हो आप, ठीक है, तो तीन आ जाएगा, यहाँ तीन एकम तीन, तीन और तीन छः, यहाँ तीन एकम तीन, <coughs> छः तीन नौ, तो देखिए तीन से विभाजित लगातार तीन संख्याएं निकल गई, तो इसलिए हमने ये माना है। तो प्राकृत संख्याओं का योग कितना है आपका, सेवेंटी टू है, सेवेंटी टू लिख देते हैं हम, जोड़ लेते हैं तीन तीन छः तीन नौ <coughs> सॉरी नौ एक्स और आपका तीन और छः नौ हो गया, नौ को इस तरफ पहुंचा देते हैं हम, पक्षांतर करेंगे तो माइनस नौ इस तरफ आ जाएगा, माइनस में आएगा, तो nine x is equal to आप बारह में से नौ जाएंगे आपके तो कितने बचेंगे, तिरसठ, नौ से काट देते हैं, नौ सात तिरसठ आ गया, x is equal to seven आ गया। आपको क्या बताना है, इनमें से सबसे बड़ी संख्या बतानी, सबसे बड़ी संख्या कौन सी कौन सी होगी आपकी, थ्री एक्स प्लस सिक्स होगी, तो सात थ्री इक्कीस धन छः सत्ताईस आपका राइट आंसर होगा। ओके, I hope आपको समझ में आया होगा। इस तरीके से आपको करना है। यदि किन्हीं तीन क्रमागत विषम प्राकृत संख्याओं का योग 147 है तो बीच वाली संख्या होगी। तो बहुत इजी है, ये वाले क्वेश्चन को पता है आप कैसे कर सकते हो। यदि क्रमागत संख्याएं हैं, क्रमागत संख्याएं हैं तभी आपको ये देखना है, क्रमागत संख्याएं हैं ना, और कितनी संख्याएं हैं, तीन क्रमागत संख्याएं हैं, तो आपको बीच वाली संख्या बतानी, सीधे तीन से भाग दे दो, आंसर आ जाएगा आपका। तीन चौके बारह, बचे दो हो गए सत्ताईस, तीन नाम सत्ताईस, उनचास आपका राइट आंसर होगा। पर कैसे, तो हम देखते हैं। एवरेज आपको जब भी आपको <coughs> सॉरी जब भी बीच वाली संख्या बोले हो, क्रमागत संख्या निकालना हो तो एवरेज निकाल लिया करो आप, आंसर निकल जाएगा। एवरेज कैसे निकल जाता है, टोटल का योग और बटे जितनी संख्या हो उतने का भाग। ओके, निकाल लेते हैं हम। किन्हीं तीन क्रमागत विषम संख्याएं, विषम संख्याएं कौन कौन सी होती हैं, टू एक्स प्लस वन। अब देखिए टू एक्स हमेशा सम संख्या होगी, एक्स की जगह में आप कुछ भी रख के देख लो, पांच रखेंगे, पांच दूनी दस, सम संख्या आ गई। अब आप टू एक्स प्लस वन में कुछ भी रख के देख लो, आपका विषम संख्या ही आएगी। दो रखते हैं, दो दूनी चार धन एक, पांच आ गया, इस प्रकार से। ओके, तो टू एक्स प्लस वन रख लिया हमने एक। ओके, दूसरी संख्या क्या रख लिया, सभी को जोड़ देते हैं हम। दूसरी संख्या क्या मान लिया हमने, टू एक्स प्लस थ्री। ओके, तीसरी संख्या आप क्या मान सकते हो, लगातार संख्या है तो आप ऐसा भी मान सकते थे टू एक्स माइनस वन। ओके, ऐसा भी मानते तो भी आंसर आ जाता आपका। देखते हैं हम आगे, टू एक्स प्लस फाइव, ठीक है, आप ऐसे में भी कर सकते थे, आप टू एक्स माइनस वन रखते, फिर आप तीन लगातार है ना, टू एक्स प्लस वन रखते और टू एक्स प्लस थ्री रख देते, आंसर आ जाता आपका ऐसे में भी। ठीक है, इतने में भी आप माइनस वन करोगे आंसर आएगा। तो आप ऐसा सॉल्व करो या ऐसा सॉल्व करो, आंसर आपका दोनों में आना है। दो दो चार और दो छः, छः एक्स, पाँच तीन आठ और एक नौ, धन नौ इज इक्वल टू आपका वन फोर्टी सेवन। ठीक है, six x, one forty nine जाएंगे, वन फोर्टी सेवन में से कितने बचेंगे यहाँ पे, सत्रह में से नौ जाएंगे आपके आठ बचेंगे, यहाँ तीन बचा, यहाँ एक बचा, छः से काट देते, छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, तेईस आपका सॉरी वन सेकेंड, कुछ ना कुछ गड़बड़ की हमने। नौ जाएगा यहाँ पे तो आपका कितना बच रहा होगा, हाँ ये हमें बीच की संख्या बतानी है ना, तो x तो आपका कितना आया, तेईस आ गया, तो तेईस बीच की संख्या ये है, पहली संख्या ये, सेकंड ये, बीच की संख्या ये, तो तेईस दूनी आपका कितना होगा, तीन दूनी छः, दो दूनी चार, धन तीन, उनचास आपका राइट आंसर होगा बीच की संख्या। और इससे भी करोगे ना आप वन फोर्टी सेवन ला के, तो इससे भी आपका फोर्टी नाइन ही आंसर आ रहा होगा। ओके, आई होप आपको समझ में आया होगा। आप इसी तरीके से आप देख सकते हो। अब देखते हैं हम नेक्स्ट, तीन क्रमिक पूर्णांक पूर्णांकों के वर्गों का योग यदि दो हजार तीस हो तो बीच का पूर्णांक क्या होगा, आपको ये बताना है। तीन क्रमिक पूर्णांक के वर्ग है तो वर्ग में तो हम कर नहीं सकते हैं ऐसा कुछ, तो हम देख लेते हैं। तीन क्रमिक पूर्णांक बोला है तो एक को x मान लिए, ठीक है, इसका स्क्वायर, फिर x प्लस वन इसका स्क्वायर, फिर x प्लस टू इसका स्क्वायर, तीन क्रमागत हो गई। इनका योग, वर्गों का योग कितना है, दो हजार तीस है। कर लेते हैं solve. X square, x plus one square क्या होता है, एक्स प्लस वाई होल का स्क्वायर, आपको पता होगा एक्स प्लस वाई पूरे का वर्ग कितना होता है, x square plus y square plus two x y. यही फॉर्मूला लगाते हैं हम, एक्स स्क्वायर ए का वर्ग धन वाई वाई ये है, ठीक है, एक धन two x y, two x एक का गुणा करेंगे एक ही आ जाएगा, फिर एक्स स्क्वायर दो का वर्ग आपका चार, फिर धन दो दूनी चार x, okay is equal to दो हज़ार तीस। जोड़ लेते हैं इनको, x square x square x square, three x square आ गया, टू एक्स और फोर एक्स सिक्स एक्स, ओके, चार और एक पाँच, पाँच इस तरफ जाएंगे, माइनस कर दो पाँच यहाँ ले जाके, तो टू जीरो टू फाइव बचेगा यहाँ पे। अब और क्या कर सकते हैं हम इसको सॉल्व करने के लिए, हम अब आपका जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गई आपकी, ओके, द्विघात समीकरण बन गए। तो इसको हम कैसे सॉल्व करते हैं आपको पता होगा, ठीक है। इसका गुणा हम यहाँ करेंगे, बहुत लंबी प्रोसेस है, इससे अच्छा हम सीधा सूत्र लगा देते हैं, minus b plus minus under root b square minus four a c, ठीक है। इसको आप गुणनखंड विधि से भी कर सकते हो, पर वो लंबी प्रोसेस जाएगी, तो सीधा आप गुणनखंड फिर सोचते रहोगे, इससे अच्छा आप ये देख सकते हो। माइनस बी मतलब छः माइनस में, minus six plus minus under root b का वर्ग मतलब छत्तीस माइनस फोर ए सी चार तिया बारह, ओके, और ये माइनस में है तो प्लस में आएगा, माइनस माइनस का प्लस हो जाएगा, तो चार गुणा तीन करोगे, ए कितना है, ए है, आप इसे ना a x square plus b x plus c is equal to zero से कंपैरिजन कर लो, तो ए इज इक्वल टू आपका तीन है, बी इज इक्वल टू आपका सिक्स है, सी इज इक्वल टू आपका माइनस टू जीरो टू फाइव है, तो इसी से हम मान रख रहे हैं। तो चार गुणा तीन, चार तिया बारह, बारह गुणा आपको दो दो पाँच करना है, टू जीरो टू फाइव, बारह पंचे साठ, जीरो छः, बारह दूनी चौबीस, चौबीस और छः तीस आपके हाथ लाई तीन, बारह शून्य शून्य तीन आ जाएगा, बारह दूनी चौबीस, इतना आ गया two four three double zero, okay, upon में टू ए, टू ए कितना है हमारा तीन है, तो तीन दूनी छः आ गया आपका यहाँ। अब minus six plus minus solve कर लेते हैं इसे, तो अंडर रूट में कितना आ जाएगा ये टू फोर थ्री थ्री सिक्स यही आ जाएगा, अपॉन में सिक्स है आपका। अब ये किसी ना किसी का वर्ग हो रहा होगा, टू फोर थ्री थ्री सिक्स, ठीक है। तो आप सीधे देखिए दो दो से भाग दे सकते हो आप, लेकिन जब कॉम्बिनेशन आपको पता चले ना कि ये वर्ग ही बनने वाला है, तो आप सीधे ना आठ आठ से भी भाग दे सकते हो, आठ चौको बत्तीस, आठ दूनी सोलह, तो हम मानेंगे कि हमने दो से तीन बार दे दिया, ठीक है। तो आठ से देते हैं हम, आठ तिरी चौबीस, जल्दी करने की आपको मेथड बता रहा हूँ मैं, आठ तिरी चौबीस भाग नहीं जाएगा, जीरो लगा लिया, आठ चौको बत्तीस, बचे एक होगा सोलह, आठ दूनी सोलह, ठीक है। फिर आप किससे दे सकते हैं, चार से जा रहा है, चार एकम चार नहीं जा रहा है, चार से कैसे मैं जान पाया कि चार से जा रहा है या नहीं, देखिए लास्ट के दो नंबर यदि चार से जा रहे हैं, भाग जा रहा है, तो हम कह सकते हैं कि वो चार से डिविजिबल होगा, चार से डिविजिबल नहीं है तो दो से देते हैं हम, दो एकम दो, बचे एक हो गए दस, दो पंचे दस, दो दूनी चार, दो एकम दो। हमने कितने बार दो से भाग दे दिया, तीन बार यहाँ दे दिया और दो बार यहाँ, एक बार यहाँ दे दिया, चार बार दिया, ठीक है। तो आप दो की घात चार लिख सकते हो यहाँ पे। अब पंद्रह सौ इक्कीस किससे भाग दें, तीन से दें, तीन पचे पंद्रह बिल्कुल तीन से जा रहा है आपका, तीन पचे पंद्रह भाग नहीं जाएगा जीरो, तीन सत्ते इक्कीस, पाँच सौ सात आ गया, फिर तीन से जा रहा होगा आपका, सीधे नौ से भी दे सकते थे हम, सात पाँच बारह, तीन से दे देते हैं हम, तीन एकम तीन बचे दो हो गए बीस, तीन छः अठारह, तीन नौ सत्ताईस, वन सिक्सटी नाइन, पता है तेरह का वर्ग होता है, तो हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे आपका दो की घात चार आ गया, तीन की घात दो आ गया और तेरह की घात दो आ गया, मतलब एक तेरह बाहर निकल गया आपका। अब देखिए यहाँ से हम वर्ग है ना, वर्गमूल है ना, माइनस छः प्लस माइनस, यहाँ से कॉम्बिनेशन कैसा होता है, कॉम्बिनेशन में निकलते हैं, तो यहाँ से दो की घात चार है तो दो की घात दो बाहर निकलेगी आपकी, तो हम बोल सकते हैं दो की घात दो आ गई यहाँ पे, तीन की घात दो है तो तीन ही बाहर निकलेगा सिर्फ, वैसे ही तेरह की घात दो है तो सिर्फ एक तेरह बाहर निकलेगा, क्योंकि अंडर रूट से इसका स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा। ओके, तो सॉल्व कर लेते हैं हम, अपॉन में छः था आपका, तो <coughs> बाद में छः से आपको भाग देने से अच्छा कि आप माइनस छः, आप छः को कॉमन निकाल लो, तो छः को कॉमन निकाल रहे हो तो यहाँ पे माइनस वन बचेगा प्लस माइनस, यहाँ से छः, तीन दूनी छः, छः कॉमन निकल गया, यहाँ दो बचा और यहाँ पे तीन तो बाहर निकाल लिया हमने, तो दो तेरह दूनी छब्बीस, तो यहाँ पे आपका छब्बीस बचेगा, छः तो बाहर निकाल लिया हमने, अपॉन में छः, छः से छः कैंसिल हो गया आपका, minus one plus minus twenty six, तो एक बार हम प्लस ले लेते हैं, एक बार माइनस ले लेते हैं, तो यहाँ ले लेते हैं, ठीक है, एक बार प्लस ले लिया हमने, प्लस लेने पर, प्लस लेने पर तो क्या होगा, माइनस वन प्लस ट्वेंटी सिक्स कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव, एक बार माइनस ले लें तो क्या आएगा, एक्स इज इक्वल टू आ गया, ठीक है, और एक बार एक्स इज इक्वल टू क्या निकल जाएगा, यदि हम माइनस वन लेते हैं तो minus one minus twenty six minus twenty seven, लेकिन कभी भी कोई नंबर माइनस ट्वेंटी में माइनस में हो सकता है क्या, हमें तो सिर्फ नेचुरल नंबर बोला है, तो आपका सिर्फ कंसिडर किसे करेंगे हम, ट्वेंटी फाइव को, तो आप x is equal to twenty five लिख सकते हो। ओके, तो यहाँ पे हम x is equal to क्या लिखते हैं, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो आपको क्या बताना था, तो बीच का पूर्णांक आपको क्या होगा, आपको ये बताना है, तो बीच का पूर्णांक बताना है हमें, ये है बीच का पूर्णांक आपका, तो 25 धन एक छब्बीस आपका राइट आंसर होगा। ओके, स्क्वायर नहीं बताना है हमें, सिर्फ पूर्णांक बताना है, हमें तो बोला गया था कि उनका स्क्वायर का योग जो है वो इतना होता है, ठीक है। I hope आपको समझ में आया होगा। नेक्स्ट देखते हैं, तीन क्रमागत समपूर्णांकों का योग चौवन है, इनमें से सबसे छोटा पूर्णांक ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो सबसे छोटा पूर्णांक ज्ञात करना है तो सीधे आप क्या काम करो, तीन क्रमागत संख्याएं हैं, सम में हैं, तो आप सीधे दो से भाग दे सकते हो, दो दूनी चार और बचे एक, दो सत्ते चौदह, तो ये आपकी क्या हो गई, बीच की संख्या हो गई, सॉरी हमने कहाँ से देना था, तीन से देना था, है ना, तीन एकम तीन बचे दो हो गए चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस, अठारह आपके बीच की संख्या हो गई। हमें क्या बताना है, छोटा पूर्णांक बताना है, तो सत्रह आपका छोटा पूर्णांक होगा, सत्रह अठारह उन्नीस इस प्रकार चल रहा होगा।
वन सेकेंड, कोई गलती की हमने, तीन एकम तीन बचे दो हो गए चौबीस, तीन अट्ठे चौबीस, शायद सम में काम ना करता हो, सम तीन क्रमागत सम पूर्णांक बोला है ना, सॉरी, यहाँ पे आपको ये देखना होता है लगातार संख्याएं होती ना, तब आप ये फॉर्मूला लगा सकते हो, ये मेथड लगा सकते हो, ये अप्रोच लगा सकते हो, लेकिन समपूर्णांक बोला है हमें तो हम क्या बोल सकते हैं, ये वाला क्वेश्चन तो मैंने आपको सॉल्व करके बता दिया, आप खुद भी कर सकते हो, मैं बता देता हूँ कैसे करना है। देखिए समपूर्णांक मतलब एक तो टू एक्स हो गया आपका, एक टू एक्स प्लस टू होगा और एक टू एक्स प्लस फोर होगा, यही होगा। इनका योग आपको कितना दिया चौवन, दो दो चार दो छः, छः एक्स, चार और दो छः, छः को उस तरफ पहुंचा देते हैं, चौवन में से छः जाएगा आपका कितना बचेगा अड़तालीस। ओके, छः से काट देते हैं, छः सात बयालीस, छः आठ अड़तालीस, x is equal to four आ गया। तो हमें बताना है कि आपका सबसे छोटा पूर्णांक क्या होगा, सबसे छोटा पूर्णांक ये है तो आठ दूनी सोलह, राइट आंसर आपका ये होगा। ओके, इस प्रकार से आपको करना होता है। नेक्स्ट देखते हैं, तीन क्रमागत प्राकृत संख्याओं का योग, अब क्रमागत बोल दिया है तो आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो, ये भी आपको कमेंट सेक्शन में बताना है, बहुत इजी क्वेश्चन है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं, वन सेकेंड, यदि पांच क्रमिक पूर्णांकों का योग s हो तो उनमें से सबसे बड़ा पूर्णांक s से किस रूप में संबंधित होगा, तो हमें ये बताना। देखिए s आपको पता होगा कि s पूर्णांकों का योग, ठीक है, तो s is equal to यदि हम यहाँ पे लिखें s मतलब क्या है, सारे पांच पूर्णांकों का योग, क्रमिक पूर्णांकों का योग बोल रहा है। ओके, क्रमिक पूर्णांकों का योग आपका कितना है, हम ये मान लेते हैं कि क्रमिक पूर्णांक आपके वन से चार तक, देखिए पांच क्रमिक पूर्णांक है आपके, तो आप बोल सकते हो कि x plus x plus one, x plus two, x plus three होंगे, यही होंगे। अपॉन हम क्या बोल सकते हैं, ये सारे आपके पांच क्रमिक पूर्णांक हो गए s is equal to में, तो s is equal to आप बोल सकते हो एक दो तीन चार, चार पाँच बोला था ना, x plus four और आ जाएगा, ये क्रमिक पूर्णांक हो गए आपके, इनका योग आपका s है, तो हम बोल सकते हैं two x, three x, four x, five x, five x plus one, दो और एक तीन, तीन और तीन छः, छः और चार दस, ये है। ओके, एक्स एक दो तीन चार पाँच, पाँच एक्स हो गई ये, दो और एक तीन, तीन और तीन छः, छः और चार दस, ठीक है, फाइव एक्स प्लस टेन लिख सकते हो आप इसे। अब आपको ये बताना है कि किस रूप में संबंधित है, आपका जो लास्ट नंबर है ना x प्लस फोर जो है वो फाइव एक्स प्लस टेन से किस प्रकार संबंधित है। तो यदि हम देखें, यदि हम यहाँ पर ये आपका जो है लास्ट नंबर इससे किस प्रकार संबंधित है आपको ये बताना है। तो आप देखिए यहाँ पे क्या लिख सकते हो, यदि मैं पाँच से गुणा कर दूं यहाँ पे, ओके पाँच से गुणा कर दूं तो क्या होगा, फाइव एक्स प्लस पाँच को बीस हो जाएगा ये। ओके, यदि मैं यहाँ पे पाँच से गुणा कर रहा हूँ, ठीक है, सिर्फ इसमें, तो यदि आप ना पाँच एक्स प्लस दस लिख सकते हो यहाँ पे, दस धन दस, कोई दिक्कत नहीं होगी यहाँ, ठीक है। पाँच एक्स प्लस दस प्लस दस, इसे हम इतना लिख सकते हैं। फाइव एक्स प्लस टेन को क्या लिख सकते हो आप, एस लिख सकते हो, तो एस लिख दिया हमने, एस प्लस टेन लिख दिया, ओके, ये लिख दिया। तो हम क्या लिख सकते हैं, आप सीधी सी बात है कि हमने क्या लिख दिया यहाँ पे, एक्स प्लस टेन लिख दिया। अब आपको ये भी देखना है यहाँ पे क्या, यदि पांच क्रमिक पूर्णांकों का योग एस हो तो उनमें सबसे बड़ा पूर्णांक जो है वो एस से किस प्रकार संबंधित है, आपको ये बताना है। तो एस प्लस टेन आपको जहां दिख जाए वहीं आपका राइट आंसर होगा। ओके, अब वो कैसे, तो देखिए यहाँ पे आपको पता चल गया कि कैसे संबंधित हो गया ये, मतलब हम एस में यदि दस जोड़ते हैं तो आपका संबंधित हो जाएगा वो। लेकिन आपको ये भी तो बताना है कि x plus four से कैसे संबंधित है, x plus four से ये कैसे संबंधित हो गया, ये बताना है, ठीक है। तो आप बता सकते हो यहाँ से कि x plus four, यदि हम फोर्थ नंबर माने से फोर्थ आपका लास्ट नंबर माने, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, ये फिफ्थ है, तो आपको क्या बताना है, लास्ट से ही संबंधित बताना है। ओके, किस रूप में संबंधित, लास्ट से ही बताना है आपको। तो आप बता सकते हो यहाँ से कि यदि आपका x is equal to one हो गया, मान के चलिए x is equal to आपने क्या मान लिया वन, तो four plus five, okay, four plus one five हो जाएगा आपका। देखिए लेकिन ये दस भी तो है ना, तो इसे तो आपने s मान लिया, इसे आपने क्या मान लिया, s मान लिया, और ये क्या हो गया आपका टेन हो गया। तो s plus ten जहां पे आ रहा होगा आप उससे राइट आंसर लगा दोगे। अब बटे में पाँच क्यों आ रहा है मैं बताऊं आपको, पांचों संख्याएं जोड़ रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है। तो एवरेज निकालने के लिए हम क्या करते हैं, पाँच से भाग दे देते हैं ना, इस कारण से। ओके, आई होप आपको समझ में आया होगा, या आपको इस तरीके से समझ में नहीं आया होगा ना तो आप एक और मेथड से समझ सकते हो। जैसे मैंने आपको पहले क्या बताया था, बीच की संख्या क्या होती है, बीच की संख्या हमेशा एवरेज होती है। ओके, जैसे मैं यदि आपसे कहूँ कि एक दो और तीन में बीच की संख्या क्या है, ठीक है, तो आप बोलोगे कि बीच की संख्या एवरेज होती है, तो इनका एवरेज निकाल लें हम। तो एवरेज क्या होता है, इन सारे का गुण योग तीन दो पाँच और एक छः बटे जितनी संख्याएं ली हमने, एक दो तीन संख्याएं ली हैं, तीन दूनी छः, बीच की संख्या आ गई। वैसे ही यदि मैं आपसे कहूँ कि आपकी थर्ड संख्या क्या होगी, ओके, आपकी जो कहना चाहिए थर्ड संख्या क्या होगी, आप ये बताना है आपको थर्ड संख्या क्या होगी। यदि आप टोटल योग कितना है आपका एस है, टोटल योग कितना है आपको पता है कि सभी पूर्णांकों का योग आपको एस दिया हुआ है, यहाँ पे पूर्णांकों का योग एस दिया हुआ है, तो हम बोल सकते हैं कि आपका सभी पूर्णांकों का योग एस है। ओके, तो आप बोल सकते हो कि आ, टोटल, देखिए टोटल योग में हम क्या करते थे, टोटल नंबर्स का भाग दे देते थे। टोटल नंबर कितने लिए पाँच, तो हम बोल सकते हैं तीसरी संख्या ये होगी आपकी, ठीक है, तीसरी संख्या ये होगी। अब यदि मैं आपसे कहूँ कि पांचवी संख्या क्या होगी, तो पांचवी संख्या कैसे बताओगे आप, धन दो कर दोगे इसमें, तीसरी संख्या में धन दो कर दोगे तो पांचवी संख्या आ जाएगी। तो आप यहां से कैसे निकाल सकते हो, एस धन पांच दूनी दस, के बटे पाँच। ओके, यहाँ पे एलसीएम ले लिया तो आप इस तरीके से संबंधित है, तो आप जिस तरीके से करना चाहो, जिस तरीके से आपको समझ में आए उस तरीके से आप कर सकते हो। I hope आपको दोनों तरीके से समझ में आया होगा, आसान जो भी लगे आप वहाँ से कर सकते हो। ओके, अब यदि x अभाज्य संख्या है और माइनस वन बड़ा बराबर है two x minus seven upon five के बड़ा एवं बराबर है एक के, तो आपको बताना है कि आंसर क्या होगा। आपको सिंपली आपको क्या करना है, पाँच को आप जो है ऐसे क्वेश्चन को आप कैसे सॉल्व कर सकते हो पता है, ऐसे क्वेश्चन के लिए आप क्या काम करो, हम पहले इसको लेके सर इन दोनों को लेके चलते, फिर इन दोनों को लेके चलते, तो हम एक काम करते हैं तीनों को ही साथ में लेके चलते हैं, ठीक है। तो हम क्या करें, पाँच से हम तीनों पक्षों में गुणा कर देते हैं, तो पाँच से गुणा करोगे तो माइनस फाइव हो जाएगा, ये बड़ा एवं बराबर है, ठीक है। यहाँ पे पाँच से <coughs> गुणा करेंगे तो पाँच से पाँच कैंसिल हो जाएगा, तो टू एक्स माइनस सेवन आ जाएगा। ओके, बड़ा एवं बराबर है एक के। ओके, I hope इतना आपको समझ में आया होगा। अब हम क्या काम करते हैं, सात आप सभी दोनों तीनों पक्षों में आप सात जोड़ दो, ठीक है। यहाँ भी सात, यहाँ भी सात, यहाँ भी सात, क्योंकि इक्वल है तो सभी में जोड़ना पड़ेगा हमें, क्योंकि सभी को एक सा लेके चलना है हमें। ओके, तो जैसे कि आप यहाँ देखिए दस, आप कह सकते हो कि पंद्रह बड़ा है। यदि मैं कहूँ कि यहाँ पे आप पाँच जोड़ो, ठीक है, यहाँ पे पाँच जोड़ो, तो आपने पाँच जोड़ दिया, यहाँ नहीं जोड़ा, तो क्या ये सही है? नहीं है। तो आपको दोनों पक्षों में करना पड़ेगा। यहाँ पाँच जोड़ रहे हो तो यहाँ भी पाँच जोड़ोगे तो ये बीस हो गया, तो ये बड़ा होगा, इसलिए दोनों में करना पड़ता है, ठीक है। तो हम सात क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमें x की वैल्यू फाइंड करनी है इसलिए। तो हम x कैसे ला सकते हैं उसका मान ये देख रहे हैं, ठीक है। तो प्लस सेवन कर दिया हमने, प्लस सेवन यहाँ करोगे तो सात, धन का सात, ऋण का पाँच, धन का दो बचेगा। यहाँ पे देखते हैं आप, धन का सात ऋण का सात इतना बचेगा, कैंसिल हो जाएंगे, प्लस सात और एक आठ हो जाएगा आपका। ओके, अब हम क्या काम करें, दो से भाग दे देते हैं, दो से तीनों पक्षों में भाग देंगे, यहाँ एक आ जाएगा, यहाँ एक्स आ जाएगा और यहाँ आपका चार आ जाएगा। ओके, तो अब आप क्या बता सकते हो, यहाँ पे कोई गलती तो <coughs> नहीं किया हमने। ओके, यहाँ पे वन सेकेंड, शायद हमने पाँच एक ही था वहाँ पे, है ना, एक ही है तो फिर हो जाएगा वो। हाँ, एक और बात हमने क्या किया, यहाँ पे हमने पाँच का गुणा नहीं किया था, ठीक है, यहाँ पे पाँच का गुणा नहीं किया था, तो हमें यहाँ भी पाँच का गुणा करना पड़ेगा। सॉरी, यहाँ पे क्या हुआ, हमने दोनों पक्षों में लेके चलना है ना, तो पाँच का गुणा कर रहे थे तो पाँच का यहाँ भी, यहाँ करना भूल गए थे तो यहाँ भी करना है हमें। फिर हमने क्या किया था, सात जोड़ा था तो सात पाँच बारह हो जाएगा, तो यहाँ बारह लिख सकते हैं, बारह लिख लेते हैं यहाँ पे। अब अब क्या काम करना है हमें, हमें दो हटाने हैं यहाँ से, दो से भाग दे देंगे तो दो से यहाँ भाग देंगे तो ये छः आ रहा होगा आपका, ठीक है, ये आपका छः आ जाएगा। तो क्या आंसर आ गया आपका, वन बड़ा एम बराबर है एक्स बड़ा एम बराबर है छः के। तो आप सिंपली क्या करो यहाँ पे, यदि x की वैल्यू निकालनी है ना तो हम ऐसा मान लेते हैं ये ऐसी वैल्यू है एक प्रकार से, ठीक है। तो छः में से यदि हम एक माइनस करते हैं तो क्या वो वैल्यू x की होगी? बिल्कुल होगी। ओके, तो I hope आपको समझ में आया होगा। जैसे मैं कहूँ आपको दो, यहाँ पे x आ रहा होगा और यहाँ पे आपका चार आ रहा होगा, तो यहाँ पे क्या आ सकता है? यहाँ पे तीन ही आ सकता है ना, क्योंकि दो से बड़ा तीन और तीन से बड़ा चार है, तो वैसे ही एक से बड़ा पाँच है और पाँच से बड़ा छः है। ओके, I hope आपको समझ में आया होगा। तो राइट आंसर क्या होगा आपका? फाइव। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे। ओके, यहाँ बताना आपको बड़ी का आरोही क्रम में व्यवस्थित कीजिए। इसको आरोही क्रम में करना है आपको, बहुत तरीके हैं इसको आरोही क्रम में करने के, लेकिन सबसे सही तरीका है वो मैं आपको बता दूँ। ओके, सीधे आप भाग दे दो, पाँच का भाग दोगे आठ बार जाएगा, पाँच अट्ठे चालीस पॉइंट एट बार गया। आठ का भाग दे दो सात में, कितने बार जा रहा है? आठ, ठीक है, जीरो लगेगा पहले तो, तो ये तो सबसे छोटी संख्या होगी मान के चलिए आप, जीरो लग गया तो आठ ही आठ का भाग दोगे तो कितने बार जा रहा है? <coughs> सॉरी, आठ का भाग दो, आठ एकम आठ, आठ सोलह, आठ चौको बत्तीस, आठ अठैया चौंसठ, ठीक है, आठ नाम बहत्तर बढ़ जाता है, चौंसठ बार देंगे, आठ बार दिए, आठ अठैया चौंसठ, ठीक है। पॉइंट टू तक भी लोगे तो आप आराम से कर सकते हो, पॉइंट टू तक ले लेते हैं, ठीक है, आगे नहीं देंगे, जल्दी भी करना है आपको वहाँ पे। अब देखिए सात से देते हैं, सात नाम तिरसठ, ओके सॉरी ये भाग नहीं जाता तो ऐसा हम कर सकते हैं, पॉइंट लगा दिया मतलब भाग नहीं जा रहा तभी पॉइंट लगता है ना, तो सॉरी यहाँ पे आपका पॉइंट एट आ रहा होगा तो दो अंकों तक ले लेते हैं हम, दो अंकों तक ले लेते हैं, पॉइंट एट, आठ अठैया चौंसठ, बचे आपके कितने, बचे छः, ओके बचेंगे छः, हो गए कितने, देखिए यहाँ पे सेवन जीरो आ गया मान के चलिए, चौंसठ बचे छः आपके, तो छः बचे तो अब कितने बार दे सकते हो आप, आठ सत्ती छप्पन, ठीक है, सात बार दे सकते हो, छप्पन बचे, अब फिर बार चार बचेंगे तो आठ पंजे चालीस और दे दिया हमने एक बार और, ठीक है। तो तीन दो अंकों तक कंसिडर करना होता है, आप तीन अंक ना भी करोगे तो चल जाएगा वो, सात से देते हैं। ये लंबी प्रोसेस चल रही होगी तो आपको मैंने पिछली पुरानी जो वीडियो है वहाँ पे भी बताया था, वो भी बताऊंगा मैं आपको वहाँ पे भी कैसे करना है, ओके, वो मेथड से भी। अभी यहाँ देखो छः सात, ओके छः बटे सात है, सात से दे, दे, दे देते हैं हम, तो सात सतई उनचास, सती अठी छप्पन, सात नौ तिरसठ बढ़ जाएगा, सती अठी छप्पन करते हैं, छः छप्पन मतलब बचेंगे चार आपके, हो गए चालीस, सात पना पैंतीस, ठीक है, एट्टी फाइव तक ही कंसिडर करते हैं। अब अब छः से देना है हमें, छः सात बयालीस, छः आठ अड़तालीस, ठीक है, आठ बार छः आठ अड़तालीस, बचे आपके दो, हो गए बीस, छः तिया अठारह, दो तक ही कंसिडर करते हैं। देखिए सबसे बड़ी संख्या कौन सी आ गई आपकी, सबसे छोटी, आरोही क्रम में लिखना है हमें, बढ़ते क्रम में लिखना है, तो पॉइंट एट है आपका सबसे छोटा, उसके बाद पॉइंट एट थ्री मतलब फोर पॉइंट फाइव के बाद फाइव पॉइंट सिक्स आ रहा होगा आपका, फोर पॉइंट फोर, चार बटे पाँच के बाद पाँच बटे छः सिर्फ एक में आ रहा है। इसके बाद छः बटे सात आ रहा होगा, ठीक है, देखिए छः बटे सात आ रहा होगा, सबसे बड़ा आपका पॉइंट एट सेवन है तो सात बटे आठ आपका सबसे बड़ा, सबसे लास्ट में ये आ रहा होगा। तो ये है। एक और विधि क्या है, आप ऐसा करो कि जब तीन अंक आते हैं ना तब के लिए वो सही होता है। आठ चौको बत्तीस, सात पना पैंतीस, पैंतीस आठ चौको बत्तीस, बड़ी संख्या कौन सी है, आठ चौको बत्तीस, पाँच सात पैंतीस, ये पैंतीस आ रहा होगा और ये बत्तीस आ रहा होगा, ठीक है। तो बड़ी संख्या कौन सी, पैंतीस, मतलब ये बड़ा होगा, इन दोनों में ये बड़ा है। फिर आप देखिए इन दोनों में कौन सा बड़ा है, फिर इन दोनों में कौन सा बड़ा है, जो भी सबसे बड़ा आ गया उसको लास्ट में जमा दिए। तो इस तरीके से आप कर सकते हो। ओके, नेक्स्ट देखते हैं हम इसे। अब देखिए एक क्वेश्चन आपको करना है ये, और मैं बता देता हूँ आपको, यहाँ पे बताना है तो वही विधि से लगा सकते हो आप भाग वाली, या आप भाग देने में टाइम लगाते हो तो ऐसा कर सकते हो। नौ तिया सत्ताईस, सात पना पैंतीस, आरोह अवरोही क्रम में लिखना है, घटते क्रम में, नौ तिया सत्ताईस, सात पना पैंतीस, बड़ी संख्या कौन है ये, ओके। अब बड़ी संख्या ये है, अवरोही क्रम में लिखना है तो इन दोनों में भी और चेक कर लेते हैं। तेरह सत्ते इक्यानवे और ग्यारह नौ निन्यानवे, मतलब सबसे बड़ी संख्या ग्यारह बटे तेरह है, तो हम बोल सकते हैं सबसे पहले ग्यारह बटे सत्रह आएगा, फिर सात बटे नौ आएगा, फिर तीन बटे पाँच आएगा। इस तरीके से भी देख सकते हो। और ये क्वेश्चन आपको स्क्रीनशॉट ले सकते हो, इसे आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। ओके, स्क्रीनशॉट ले सकते हो आप। ओके, थैंक यू. आपको आई होप पूरी चीज़ें समझ में आई होगी, आपने बहुत सारी चीज़ें सीखा होगा। ओके।